प्राइपुर के शहीद बीड नाराइन स्विंग अंतराश्च्री क्रिकट स्टेडियम में एक दसंबर को भारत अस्टेलिया के बीच टी-20 मैच खेला जाना है ट्राफिक और सुरक्षा इंतराश्च्री के साथ साथ 1100 से अधिक सुरक्षा बलो को तैनाथ किया गया है एरपोर्ट से लेके होटेल तक स्टेडियम तक के मार्क को साथ डिविजन में बाट बिया गया है और इसका चार्ज SP-7 के अधिकारियों को सौपा गया है आई जी रतनलाल डांगी से बात की हमारे सहयोगी मनूज नायक ने इसे लेकर तैयारिया जोरो पर है वहीं बात करें दर्शकों की खुमारी भी देखने को मिल रही है और वहीं जो है संपून सुरक्षवास्था के प्रभारी राइपूर रेंज के आई जी रतनलाल डांगी को बना गए है रतनलाल डांगी जी हमारे साथ है सिधे उनसे ही बात करते हैं सर सारे 400 का मूमेंट होना सुरू हो चुका है आप पूरे संपुन सुरक्षा के इंचार्ज हैं किस प्रकार की तैयारिया हैं देखे इसमें जो वन डे मेच हो रहा है टी टुन्टी का आज इसमें आस्टेलिया और इंडिया की टीम हा रही है और एक दिशेंबर को हो रहा तो उसके लिए लगबग ग्यारा सो से भी देख भी लिया है और कल हम एक फूल रियर्शल भी करेंगे यह जो खिलाडी रहेंगे कोट याड में रुकेंगे उसके आद उनके मोमेंट भी होंगे खासकर प्रैक्टिस को लेकर और जिए दिन मैच होने उनको तो पूरे रास्ते में लेकर किस प्रकार के इंतिजमात दे की जिम्तारी दिया गया, साथ ही जो खिलाडी आ रहें उनकी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए, जो मेरे टोटल में भी एक स्पी सरक्या धिकारी की तेनाती की कि है साथ ही जो खिलाडीयों का स्टेडियम की तरफ मोमेंट होगा, उसके लिए भी जो है उनके आगे और पीछी सुरक्षा का बंदवस्थ किये गये साथ ही कल जो है उनका practice match होने की विजानकारी जो है दी गई गई है तो उसके लिए भी आवसे माशी सुरक्षा यावस्ता कर दीए गए करकि कोई समस्या नहों खिलाडियों को कोई समस्या नहों और उनकी सुरक्षा का भी पुक्ता इंतजाम जो है IG स्तर के दो अधिकारियों के नितरित्य में पूरे प्रसासन ने की है और एक दिसम्बर को जब मैच होगा तो कहीं न कहीं जो खिलाडियों के साथ-साथ जो दर्शक भी अपने आपको सुरक्षित महसूस कर सकेंगे कैमरा मेन अभिनास चौबे के साथ मनोज नायक आइनस 24-7 राव